Hello everyone, how are you? आज हम मिलते हैं एक और Bare-Reading लेक्चर सीरीज के अंदर। ये जो हमारे पास Bare-Reading लेक्चर सीरीज है ये है The_Lawyers_Welfare_And_Protection_Act 2023। ठीक है, वेलफेयर मीन्स भलाई, प्रोटेक्शन मीन्स वेलफेयर मीन्स भलाई, प्रोटेक्शन मीन्स तहफ़्फ़ुज़। ये किसका तहफ़्फ़ुज़, किसकी वेलफेयर? ये सिर्फ एडवोकेट्स की, वकला बरादरी की। ठीक है, वकला बरादरी के तहफ़्फ़ुज़ और वकला बरादरी की भलाई के लिए ये बिल जो है, अ, नेशनल असेंबली से पास हुआ है। ये रिसेंटली पास हुआ है। इन पर एक पंजाब की स्टूडेंट है, अ, हिना सजावल, जिन्होंने जो है, अ, हमें, मुझे रिक्वेस्ट की थी कि सर इन पर थोड़ी सी Bare-Reading हो जाए, दो तीन लेक्चर इन पर तफसील में इसकी जो Bare-Reading है एज इट जो, अ, नेशनल असेंबली ने पास किया है लेजिस्लेचर ने, उन पर थोड़ी सी हमें ब्रीफ दे दें एज इट जो लिखा है। बाकी ये इसकी अहमियत क्या है, ठीक है, इसकी एप्लीकेशन क्या होगी, ठीक है, वो एक ब्रीफ लेक्चर हो जाएंगे। पहले हम इसकी Bare-Reading कर लेते हैं कि इनकी Bare-Reading है क्या। आइए इसकी Bare-Reading कर लेते हैं। ये सिर्फ वकीलों की भलाई के लिए और वकीलों को प्रोटेक्शन, अ, दी गई है एक हमारे पास लेजिस्लेचर के बिहाफ पर। ठीक है, आइए देख लेते हैं। इसमें टोटल चैप्टर्स हमारे पास 3 चैप्टर हैं, 3 चैप्टर हैं और टोटल सेक्शन जो है वो 17 है। ठीक है, चैप्टर 1 जो है वो बात करता है प्रिलिमिनरी। ठीक है, उसके अंदर सेक्शंस कितने हैं टोटल, 1 से लेकर 2 सेक्शन है। सेक्शन नंबर 1 क्या बात करता है? सेक्शन नंबर 1 बात करता है शॉर्ट टाइटल। अब इसका शॉर्ट टाइटल क्या होगा? इसका शॉर्ट टाइटल होगा The_Lawyers_Welfare_And_Protection Protection Act two thousand, 2023। ये इसका शॉर्ट टाइटल है। इसकी एक्सटेंड क्या पर होगी? होल ऑफ पाकिस्तान, पूरे पाकिस्तान में, होल ऑफ पाकिस्तान। ठीक है, मतलब पूरे पाकिस्तान पर इसका इतलाक होगा। इसका शॉर्ट टाइटल, इसका मखसूस नाम क्या होगा? The_Lawyers_Welfare_And_Protection_Act। ठीक है, ये शॉर्ट टाइटल हमेशा समझ लें कि जब भी सेक्शंस में आता है ना तो वो बात करता है कि जो हम एक्ट पढ़ रहे हैं, जो भी हम, अ, सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, उस सब्जेक्ट का नाम क्या होगा, उसको किस नाम से हम पहचानेंगे। ठीक है, तो इसका नाम होगा The_Lawyers_Welfare_And_Protection_Act 2023। यही जो है The_Lawyers_Welfare_And_Protection_Act 2023। अब इसकी एक्सटेंट कहाँ पर होगी, मतलब ये कहाँ कहाँ पर एप्लीकेबल होगा? ये एप्लीकेबल होगा पूरे के पूरे पाकिस्तान पर, होल ऑफ पाकिस्तान। ठीक है, और इसकी कमेंसमेंट कहाँ पर होगी? ठीक है, कमेंसमेंट, कमेंसमेंट कब से होगी?
ये कमेंसमेंट हमारे पास यहाँ पर लिखा गया है it shall come into force at once, it shall come into force at once, तो फिर उसमें कंफ्यूज होने की आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये बात करता है कि एट वंस मतलब जिस दिन ये पास हुआ है, जिस दिन असेंबली से पास हुआ है, उसी दिन से ये इसका एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगी, इसकी ये एप्लीकेबल हो जाएगा। ठीक है, कौन किस डेट को ये पास हुआ है? 29 मार्च 2023। ठीक है, इस डेट से ये एप्लीकेबल होगा। यहाँ तक बात क्लियर है? अगर यहाँ तक किसी किस्म का कोई सवाल है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है, इसका अगर स्ट्रक्चर देख लें तो हम इसके अंदर टोटल चैप्टर्स हैं 3 और टोटल सेक्शंस कितने हैं? 17, 17। ठीक है, और फर्स्ट चैप्टर क्या है? प्रिलिमिनरी, इसके अंदर सेक्शन 1 से लेकर 2 तक है। ठीक है, इसका शॉर्ट टाइटल क्या होगा, इसका मखसूस नाम क्या होगा? The Lawyers Welfare And Protection Act 2023। इसका एक्सटेंट कहाँ पर होगा, कहाँ कहाँ तक एक्सटेंड होगा, ये कहाँ कहाँ तक एप्लीकेबल होगा। ठीक है, आ रही बात समझ, ये पूरे पाकिस्तान में एप्लीकेबल है। ठीक है, और इसकी कमेंसमेंट कब से है, ये कब से शुरू है, ठीक है, ये कब से जो है एप्लीकेबल हो जाएगा, ये एप्लीकेबल होगा 23 हमारा और 29 मार्च 2023 से ये कमेंसमेंट इसकी स्टार्ट हो गई है। ठीक है, ये सिर्फ हम पढ़ रहे हैं Bare-Reading कि एज it जो कानूनदानों ने पास किया है ना, जो भी लिखा है एज it, उसको आपके सामने ब्रीफ करना, उसको समझाना है कि इनकी जो है असल इसका इंटरप्रिटेशन है क्या। ये आप नोट कर लें, इसके बाद हम सेक्शन नंबर 2 पर डिस्कस करते हैं। जी जी, नोट कर लिया आपने। अब चले जाते हैं हम सेक्शन नंबर 2 पर। सेक्शन नंबर 2 बात करता है डेफिनेशंस की। डेफिनेशंस इन दिस एक्ट, इस एक्ट के अंदर मतलब The_Lawyers_Welfare_And_Protection_Act के अंदर, ठीक है, अनलेस जब तक द कंटेक्स्ट अदरवाइज रिक्वायर्स, जब तक कंटेक्स्ट मींस अंडरस्टैंडिंग, जब तक आपको जो है, अ, अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत ना पड़े तब तक जो भी इसके अंदर जो मीनिंग दी गई है एज it आप मीनिंग वही समझेंगे। ठीक है, मतलब ये सेक्शन 2 बात कर रहा है डेफिनेशन के बारे में कि जो डेफिनेशन इस एक्ट के अंदर दी गई है ए से लेकर, ए से लेकर एच तक, वो एज it आप समझेंगे जो कि इसके अंदर दी गई है। ठीक है, अदरवाइज अगर आपको समझ में ना आए, आपको समझने की ज़रूरत पड़े, ठीक है, वो बात अलग है। ठीक है, आइए देख लेते हैं। नंबर ए पर है एक्ट ऑफ वायोलेंस, के हमारे पास वायोलेंस जो है एक्ट ऑफ वायोलेंस कैसा होगा। ठीक है, कौन कौन सी चीज़ एक्ट ऑफ वायोलेंस में आ जाएंगी। ठीक है, आ रही बात में तशद्दुद में कौन कौन सी चीज़ें आ जाएंगी। Act of violence means any act committed by any person, किसी भी शख्स, कोई भी शख्स अगर ये काम करे, ये एक्ट कमिट करे, ठीक है, अगेंस्ट एन एडवोकेट, एक वकील के अगेंस्ट में, ठीक है, एक्ट ऑफ वायोलेंस मीन्स कोई भी पर्सन, एनी पर्सन कहा गया है, ठीक है, कोई भी एक्ट करे against an advocate, against an advocate, किसी भी वकील के खिलाफ कोई एक्ट करे, ठीक है, with the intent to prejudice. Word prejudice का मतलब क्या है? हार्म, इंजरी, ठीक है, नुकसान पहुंचाना, ठीक है, अफेक्ट या उस पर असरअंदाज होना, or derail the process of impartial, derail, ठीक है, क्या क्या करना, ठीक है, विथ इंटेंट टू प्रेजुडाइज, ठीक है, या तो नु-, हमारे पास नुकसान पहुंचाए, इंजरी पहुंचाए, या फिर अफेक्ट करे, असरअंदाज हो उस पर, या डिरेल। वर्ड डिरेल का मतलब क्या है? Cause to run off the tracks, मतलब रास्ते से भटकाना, एक वकील को, ठीक है, उसको नुकसान पहुंचाना किसी किस्म का, या फिर उस पर असरअंदाज रखना, या फिर उसको उसके रास्ते से भटकाना, ड्रेल करना। The process of impartial unprejudiced, ठीक है, गैर जानिबदाराना जो उसका प्रोसेस है ना, ठीक है, उसको क्या करना, उसको, उससे उसको हटाना, ठीक है, impartial fair and fearless conduct of cases before any court, मतलब जो एक वकील है वो एक कोर्ट के सामने, ठीक है, जो अपना प्रोसेस कर रहा है, जो अपनी वकालत कर रहा है, उस जो कि वो इम्पार्शियल कर रहा है, फेयर कर रहा है और फियरलेस है, ठीक है। आज बात समझिए, इम्पार्शियल मीन्स वो गैर जानिबदाराना है, किसी की, किसी का भी वो साइड नहीं ले रहा, वो एज it जो, जो जिस क्लाइंट के बिहाफ पर वो खड़े हैं उनको ही वो सपोर्ट करेगा, वो इम्पार्शियल है, वो फेयर है, ठीक है, मुनासिब है, ठीक है, आइए, एंड फियरलेस और बेखौफ वो करेगा। Conduct of cases before any court, tribunal or authority by which such advocate is engaged and shall include the following, ठीक है, जिस भी कोर्ट के अंदर वो अपना जो है प्रैक्टिस कर रहा है, जिस भी कोर्ट के अंदर, ठीक है, या किसी भी कोई भी अथॉरिटी हो जहां पर वो एज अ एडवोकेट प्रैक्टिस कर रहा हो, ठीक है, यहाँ तक बात क्लियर है। तो उसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें शामिल हो जाएंगी, आइए देख लेते हैं कि वो एक्ट ऑफ वायोलेंस में कौन-कौन सी चीज़ें शामिल हो जाएंगी। कि एक वकील को हरासा करने में, एक वकील को जो आप हम कहें कि एक वकील पर जो तशद्दुद होता है उनमें कौन कौन सी बातें जो है शामिल हो जाएंगी, आइए देख लेते हैं। नंबर ए के अंदर नंबर वन है, क्या है? Harassment, coercion, assault, criminal force और threat impacting the living or working conditions of such advocate and preventing him from discharging his duty, ठीक है, कौन कौन सी चीज़ें आ जाएंगी? हरासमेंट, इसको हरासा करना, कोर्चन, इस पर जबर करना, इस पर दबाव डालना, असाल्ट, इस पर हमला करना वकील पर, क्रिमिनल फोर्स देना, ठीक है, और थ्रेट या फिर धमकी देना जो कि इम्पैक्टिंग द लिविंग और वर्किंग कंडीशन, जो कि हमारे पास असरअंदाज होती हो किस पर, उसकी रहन सहन पर वकील पे, वकील की, या फिर वकील का जो काम करने का जो, जो उनकी हालत है उन पर, ठीक है, and preventing him from discharging his duties, मतलब जो वकील की ड्यूटी है ना उसको डिस्चार्ज परफॉर्म करने से उसको प्रिवेंट करे, ठीक है, मतलब रोके, वो भी एक्ट ऑफ वायोलेंस में शामिल हो जाएगा, ठीक है। नंबर टू पर क्या है, harm, injury, hurt, either grievous और सिंपल, ठीक है, कोई भी किसी भी किस्म का हार्म हो, ठीक है, नुकसान पहुंचाए, इंजरी, ठीक है, जख्म देना, दर्द देना, हर्ट करना, ठीक है, आइदर ग्रीवेंस या तो फिर संगीन हो और सिंपल, और danger to life, danger to the life of such advocate, या फिर ऐसे किसी वकील की ज़िंदगी को खतरे में डालना, either within the premises of the courts और अदरवाइज, फिर चाहे वो कोर्ट की प्रीमाइसेस में हो, कोर्ट के अहातों में हो, ठीक है, premises of court और अदरवाइज, और अदरवाइज, या फिर कहीं भी। लाजमी नहीं है कि फॉर एग्जांपल ये कोर्ट है, इस कोर्ट के अंदर एक वकील को हरासा किया जाता है, उसको, अ, हमारे पास वायो, उसके अगेंस्ट में वायोलेंस होती है, तो लाजमी नहीं है कि वो कोर्ट के अंदर हो उसी वक्त जो वायोलेंस, अ, उस पर होगी तो ही वो इस एक्ट के अंदर वो एक्ट आएगा, नहीं, ऐसा नहीं है। इस कोर्ट के अगर बाहर भी किसी वकील पर ऐसा कोई तशद्दुद होगा तो फिर ये एक्ट ऑफ वायोलेंस होगी, तो फिर वो भी जो है इस एक्ट में आएगा। मतलब अदरवाइज कहा गया है, मतलब कोर्ट के अलावा कहीं भी। यहाँ तक बात क्लियर है। नंबर थ्री, नंबर थ्री बात करता है प्रिविलेज कम्युनिकेशन के बारे में, ठीक है। Coercion by whatsoever means by any person और अथॉरिटी टू रिवील, वर्ड कहा गया है यहाँ पर रिवील। रिवील का मतलब क्या है? वर्ड रिवील, रिवील कहता है एक्सपोज करना, एक्सपोज करना या फिर हमारे पास डिस्क्लोज करना। एक्सपोज या डिस्क्लोज करना, किसी भी पॉइंट को एक्सपोज, एक्सपोज या डिस, हमारे पास डिस्क्लोज करना। किस चीज को डिस्क्लोज, डिस्क्लोज करना? Are part with privilege communication, ठीक है। जो प्रिविलेज कम्युनिकेशन है ना, कि प्रिविलेज कम्युनिकेशन क्या होती है? प्रिविलेज कम्युनिकेशन वो जो एक क्लाइंट और एक वकील के दरमियान हमारे पास ऑफिशियल कॉन्फिडेंस के अंदर की जाती है, ठीक है, एक कॉन्फिडेंस में, प्रोफेशनल कॉन्फिडेंस में की जाती है, वो होती है। फॉर एग्जांपल ये ए है, एक क्लाइंट है, अप-, अपने वकील बी के पास जाता है और अपनी सारी कहानी बताता है जो भी कहानी बताएगा, जो भी स्टोरी बताएगा, जो भी इंफॉर्मेशन आएगी, वो इस वकील और इसके दरमियान में क्या होगी, वो प्रिविलेज कम्युनिकेशन होगी ऑफिशियल कॉन्फिडेंस के अंदर, ठीक है। उन पर कोई भी जो है जबर नहीं डाल सकता है, कोई भी जो है वो कोर्जन नहीं कर सकता है कि आप इनको डिस्क्लोज करें, कि इनको आप रिवील करें, ठीक है। प्रिविलेज कम्युनिकेशन को डिस्क्लोज करें, ठीक है, या फिर वो हमारे पास material which an advocate is bound to hold in confidence under the law, ठीक है, या फिर मटेरियल वर्ड यहाँ पर एक दिया गया है मटेरियल वर्ड, मटेरियल का इधर जो है उसकी मीनिंग जो होगी वो होगी इंफॉर्मेशन, ठीक है, ऑफिशियल कॉन्फिडेंस, ठीक है। हमारे पास प्रिविलेज कम्युनिकेशन के अंदर ये हमारे पास ये बात भी आ जाती है कि मटेरियल जो भी इंफॉर्मेशन है ना, वो जो एक वकील जो है वो पाबंद है जो है एतमाद में रखने के लिए उस बातों को, प्रिविलेज कम्युनिकेशन को या फिर उस मालूमात को जो एक क्लाइंट ने दी है, ठीक है, जो कि वो पाबंद है उसको महफूज रखने के लिए, उसको अपने जो है सीने में दफन करके रखने के लिए उस वो पाबंद है कि एक वकील ने, एक क्लाइंट ने आकर एक वकील से जो भी बातें की वो अपने तक ही महदूद रखेगा, वो पाबंद है। तो फिर उसको कोई भी, ठीक है, whatsoever means by any person or authority, कोई भी शख्स या फिर कोई भी अथॉरिटी हो, चाहे ऑफिशियल हो या कोई भी हो, ठीक है, किसी भी इदारे का कोई भी शख्स, फिर चाहे गवर्नमेंट हो, मतलब कोई भी अथॉरिटी हो या फिर कोई भी शख्स, उससे ज़बरदस्ती वो प्रिविलेज कम्युनिकेशन डिस्क्लोज नहीं करवा सकता, ना ही किसी किस्म की इंफॉर्मेशन उससे ज़बरदस्ती ले सकता है। यहाँ तक बात क्लियर है। नंबर फोर, नंबर फोर बात आ जाती है coercion by whatsoever means of an advocate not to represent, कि एक दबाव डाला जाए एक वकील पर कि वो किसी भी क्लाइंट को रिप्रेजेंट ना करे, या फिर किसी क्लाइंट को वो रिप्रेजेंट कर रहा है तो फिर वहां से क्या करे, टू विड्रा हिज वकालतनामा, कि अपने वकालतनामे से वो हाथ उठा ले, और not to appearance to act, कि वो ना पेश हो उसके बिहाफ पर, या नॉट टू प्लीड, कि वो उसका केस ना लड़े, और नॉट टू अपीयर, या फिर पेश ना हो on behalf of a client before any court, कि किसी एक क्लाइंट के बिहाफ पर वो कोर्ट में आके केस ना चलाए, ठीक है। यहाँ तक बात क्लियर है। Before any court, tribunal or authority, किसी भी कोर्ट, ट्रिब्यूनल या अथॉरिटी के सामने वो केस ना चलाए किसी क्लाइंट के बिहाफ पर, ठीक है। ऐसे किस्म का दबाव डालना किसी वकील पर, ये भी एक्ट ऑफ वायोलेंस में आ जाते हैं। मतलब ये चारें, चारों चीज़ें जो है एक्ट ऑफ वायोलेंस में आ जाती हैं। एक वकील के अगेंस्ट में तशद्दुद के जुमरे में आ जाती है ये बातें, ठीक है। नंबर फाइव बात करता है लॉस और डैमेज टू एनी प्रॉपर्टी, कि किसी भी वकील की किसी भी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाना या फिर उसकी प्रॉपर्टी को लॉस होना, ठीक है, आर डॉक्यूमेंट्स आर मटेरियल, या फिर किसी भी किस्म की कोई भी डॉक्यूमेंट्स हो या फिर मटेरियल मतलब इंफॉर्मेशंस हो, ठीक है, which such advocate is bound to hold under the law, कि जो वकील जो है वो एक पाबंद होता है अपनी ऑफिस में जो भी डॉक्यूमेंट्स रखते हैं, ठीक है, या फिर जो भी मटेरियल्स हैं या फिर जो भी प्रॉपर्टी है कानून के मुताबिक, ठीक है, वो पाबंद है कि उसको संभाल के रखे, और अगर उसको कोई नुकसान पहुंचाए या फिर उसको डैम हमारे पास उसका लॉस हो जाए तो फिर ये भी एक्ट ऑफ वायोलेंस के अंदर आ जाता है। यहाँ तक बात क्लियर है। नंबर सिक्स, नंबर सिक्स बात करता है derogatory language, usage of derogatory language during the course of the judicial and quasi judicial proceedings, कि किसी भी जुडिशल या फिर क्वासी जुडिशल प्रोसीडिंग्स मतलब एक अदालत या अदालत जैसा तरीक़ेकार, ठीक है, quasi word quasi, quasi means मतलब एक अदालत होती है, for example court, civil court, वो तो अदालत है, कोर्ट है, ठीक है। एक है हमारे पास क्वासी, क्वासी मीन्स जो है वो अदालत जैसा ही एक अदालत, ठीक है, जिसके अंदर कोई भी अथॉरिटी आ जाती है, जहाँ पर एक वकील जो है एज अ एडवोकेट आके प्रैक्टिस करे, ठीक है, आ रही बात समझ में वो, ठीक है। Usage of derogatory language during the course of the judicial and quasi judicial proceedings, जब एक वकील कोई भी, जब एक वकील अपनी जो है जुडिशल या क्वासी जुडिशल प्रोसीडिंग्स कर रहा हो और उसके दौरान अगर कोई हमारे पास घटिया लैंग्वेज, घटिया लैंग्वेज इस्तेमाल करे, डेरोगेटरी तौहीन आमीज़ अगर अल्फाज इस्तेमाल करे तो फिर ये भी क्या आ जाता है, ये भी आ जाता है हमारे पास एक्ट ऑफ वायलेंस के अंदर, जो कि इस एक्ट के ज़ुमरे में आ जाता है। अगर ये किस्म की कोई भी एक्ट, अगर कोई भी शख्स ऐसा कोई काम करता है, ये सब का सब एक्ट ऑफ वायोलेंस में आता है। और ये एक्ट ऑफ वायोलेंस का ये जो ऑफेंस बनेगा ये इस, अ, जो है हमारे पास The_Lawyers_Welfare_And_Protection_Act के तहत ये ऑफेंस जो है रजिस्टर होगा, ये इसकी एफ आई आर रजिस्टर होगी। यहाँ तक बात क्लियर है, वेरी वेरी सिंपल। अब चले जाते हैं हम बी पर। यहाँ पर बी क्या बात करता है, बी बात करता है एडवोकेट, कि वकील कौन होगा, ठीक है, shall have the same meaning as assigned thereto in the Legal Practitioners and Bar Council Act 1973, कि जो ये हमारे पास एक एक्ट है लीगल प्रैक्टिशनर and Bar Council Act 1973। इस एक्ट के तहत, ठीक है, इस एक्ट के अंदर जो डेफिनेशंस एडवोकेट की दी गई है, ठीक है, वही डेफिनेशन इसी एक्ट के अंदर समझी जाएगी कि, कि एक वकील कौन होगा। एक वकील वही होगा जो कि हमारे पास Legal Practitioners and Bar Council Act के अंदर जो माना दी गई है वही, ठीक है। अरे बच्चे नंबर सी पर, नंबर सी में दिया गया है बार काउंसिल। बार काउंसिल का मतलब क्या होगा, उसी की भी जो meaning Legal Practitioners and Bar Council Act के अंदर जो दी गई है वही मीनिंग समझी जाएगी। यहां तक बात क्लियर है। वर्ड है D, code. Code means the Code of Criminal Procedure 1898, ठीक है, मतलब सीआरपीसी, ठीक है, अठारह सौ अठानवे। यहाँ तक बात क्लियर है। नंबर ई पर आ जाते हैं। ई क्या बात करता है? ई बात करता है कोर्ट। कोर्ट क्या है? Means the court notified under section 5 or established under any other law. Court मतलब वो कोर्ट जो इस सेक-, इस एक्ट के सेक्शन नंबर, सेक्शन 5 के अंदर, सेक्शन 5 के अंदर जो बताया गया है, जो एस्टेब्लिश्ड सेक्शन 5 के तहत कोर्टें होंगी वो कोर्टें, या फिर उसके अलावा किसी भी लॉ के अंदर, एनी लॉ के अंदर कोई भी कोर्ट एस्टेब्लिश्ड होती है वो कोर्ट, ठीक है। यहाँ तक बात क्लियर है। नंबर एफ, एफ गवर्नमेंट। गवर्नमेंट का मतलब क्या होगा? Means the federal government और the provincial government is the case may be, ठीक है। गवर्नमेंट मतलब फेडरल गवर्नमेंट या फिर प्रोविंशियल गवर्नमेंट, ठीक है, जो भी केस हो, ठीक है। नंबर जी, जी में बताया गया है ऑफेंस। ऑफेंस की डेफिनेशन क्या होगी? Denotes any act made punishable under this act और under any other law for the time being in force. कि कोई भी ऑफेंस का मतलब क्या होगा, ऑफेंस की क्या डेफिनेशन होगी? ऑफेंस की डेफिनेशन वही होगी जो कि इस एक्ट के तहत काबिल सजा माना जाएगा, वो ऑफेंस होगा। मतलब act of violation definition number, definition के सेक्शन टू जो है उसकी डेफिनेशन ए के अंदर जो एक्ट ऑफ वायोलेंस दिया गया है ना, उसके तहत कोई भी ऐसा एक्ट, ठीक है, जो कि पनिशेबल हो, काबिल सज़ा हो इस एक्ट के तहत, वो ऑफेंस माना जाएगा। और उसके अलावा भी or under any other law for the time being in force, के वक्त के मुताबिक किसी और कानून के अंदर भी अगर कोई ऐसा एक्ट किया जाए जो काबिल सज़ा हो, वो भी ऑफेंस माना जाएगा। ठीक है। Number H, privilege communication. Privilege communication की मीनिंग वही होगी जो कानूनी शहादत आर्डर के अंदर दी गई है। यहाँ तक बात क्लियर है। प्रिविलेज कम्युनिकेशन के बारे में थोड़ा आपको बता दूं कि प्रिविलेज कम्युनिकेशन वो होती है एक वकील और एक क्लाइंट के दरमियान जो बातचीत होती है वो होती है प्रिविलेज कम्युनिकेशन, के उसको कोई अदालत में भी उस वकील से आकर नहीं पूछा जाएगा कि आपने, आपसे इस क्लाइंट ने आपको क्या कहा था, जब तक किसी सुपीरियर अदालत का कोई आर्डर ना हो। यहाँ तक बात क्लियर है। वो होती है प्रिविलेज कम्युनिकेशन। ठीक है। नंबर टू पर section two sub section two, section two का सेक्शन टू सब सेक्शन टू, ये क्या बात करता है? ये बात करता है any expression or words used in this act but not specifically defined shall have the same meaning as assigned thereto in the Legal Practitioner and Bar Council Act 1973 and the Pakistan Penal Code Act हमारे पास 1860 के ये जो कोई भी ऐसा एक्ट वर्ड है, कोई भी ऐसा अल्फाज है जो इस एक्ट के अंदर इस्तेमाल हुआ है मगर उसकी स्पेसिफिकली कोई मीनिंग आपने इस एक्ट के अंदर नहीं बताई, तो फिर उसकी मीनिंग वही होगी जो Legal Practitioner and Bar Council Act के अंदर जो मीनिंग होगी वो, या फिर जो पाकिस्तान पेनल कोड के अंदर जो मीनिंग होगी वही मीनिंग इसी एक्ट के अंदर समझी जाएगी। यहाँ तक बात क्लियर है? अगर यहाँ तक बात क्लियर है तो इसके बाद हम जो है चैप्टर नंबर टू स्टार्ट करेंगे। Thank you so much.